हम सभी ने तो महाभारत पढ़ी और क्रिस जी कितना important role play करते हैं हम सब जानते हैं उनकी life में सीखने के लिए बहुत कुछ है So in this video मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसे 6 life lessons जो कि हमें क्रिस जी की life से सीखना चाहिए और 100% मैं guarantee करता हूँ कि इस video के देखने के बाद आपकी life definitely बदल जाने वाली है अगर आपने इन 6 life lessons को अपनी जिद्गी में उतार दिया तो So hi everyone मैं आपका दोस अविनास कुमार और चलिए start करते हैं Never give up on what you learn क्रिस जी को अपनी flute से बासुली से बहुत जादा प्यार था इसलिए वो बहुत सारे commitment होने की वज़े से भी अपने hobbies को अपनी बासुली बजारा कभी नहीं छोड़ते थे यहां तक कि लड़ाई के समय यूद के time पे भी उन्होंने उसे अपने side में ही रखा इससे ये पता लगता है कि आपकी जो hobbies होती है आपकी जो passion होती है उसे हमेशा आपको use करते रहना चाहिए चाहे कितने भी commitments हो चाहे कितना भी busy हो यही आपकी जिन्दगी में आपको आगे लेके जाती है So the next is being of service to our fellow man Chris जी अपने Vrinda One के सभी लोगों से बहुत प्यार करते थे हलांकि उन्होंने उन्हें poison से भी बचाया था उनका कुछ खास लगाब नहीं था लेकिन उनके लिए mankind सबसे top priority पे आती थी उनका ये मानना था कि stay humble and stay calm और इसके थूँ आप इंसानों को अगर help करेंगे being of service to the mankind is equals to being of service to the God इसलिए आप लोगों को मदद करें और इसलिए indirectly आप God को भी मदद कर रहे हैं so next lesson is taking one day at a time ऐसी बात नहीं है कि Chris जी को अपना future नहीं मालुम था Chris जी अपने future के बारे में भी चिंता रहते थे लेकिन वो हमेशा एक दिन को एक बार में लेते थे वो present में जीते थे आज कल की situation को आज के तरीके से handle करते थे और future को future के तरीके से देखते थे तो हमें इससे ये पता लगता है कि हमारी life में कितने भी circumstances हैं कितनी भी life में problems हैं हमें आज को ले करके जीना चाहिए हमें आज के problems को ले के face करना चाहिए और तभी हम लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं So the next is Selfless, Unconditional Love is the key क्रिस्म जी हमेशा सभी लोगों से प्यार करते थे हमेशा घुल मिलके रहते थे यहां तक कि वह उन लोगों से भी प्यार करते थे Unconditional Love सो करते थे जो कि उन्हें Offend करते थे उन्होंने इस चीज़ का परिचाय मुक्ती या फिर Enlightenment के टाइम पे भी दिया जिससे में वो डिवोर्ट्स को दे रहे थे इससे उनकी लाइफ से यह पता लगता है कि हमेशा हमें Unconditional Love करना चाहिए दूसरों से क्योंकि प्यार करने के लिए तो जिन्दगी भी छूटी पड़ जाती है जिन्दगी इतनी बड़ी नहीं है इसलिए प्यार से रहिए घुल मिलके रहिए So the next important lesson is Valued His Friendship हम सब इस बात से वाकिफ हैं कि Chris जी ने अपने Friends सुदामा को किस तरीके से मदद की उन्होंने उनसे मिलते समय कभी भी गरीब और अमीर का फर्क नहीं किया उन्होंने हमेशा उनकी हल्फ की और हमेशा उनसे अच्छी तरीके से और अपनी Friendship को Value और एहमियत दे करके ही उनसे मिले इससे हमें अपनी Life के बारे में ये पता लगता है कि हमें अपनी Life में अपने Friends को एहमियत देनी चाहिए और Life Long Friendship को हमें Respect और Love से सिंचना चाहिए और उसके बाद हमें उसके According Love और At The Last Joyable Feel होगा तो इसलिए अपने Friends को अच्छी तरीके से Treat करें Respect और Love के साथ Treat करें और At The Last आपको Result और Outcome बहुत ही अच्छा मिलने वाला है So the next is Krishnan Smiled Always Krishnan जी को आपने कभी भी गुसे मेरी देखा होगा वो हमेशा smile करते रहते थे ऐसी बात नहीं है कि उनके Life में Problems नहीं थी उनकी पूरी Life समस्याओं से गिरी हुई थी पर उनके चहरे पे हमेशा आपको एक प्याड़ी सी smile देखती होगी और ये smile ही उनके Problems का solution निकलती थी ये सबसे simplest lesson है लेकिन बहुत important lesson है आजकल की Life में हमें इसे ये सीखना चाहिए कि हमें अपनी Life में कितनी भी बड़ी Problems आ जाए हमें उसे smile करके face करना चाहिए गुस्सा हो करके नाराज हो करके frustrated हो करके किसी चीज़ का solution निकलता बलकि अगर आपके चहरे पे smile निकलेगी तो जागर के आपको उसका solution भले ही मिल जाए और आप उस solution को अच्छी तरीके से cope-up कर पाएं So the last one is remain calm and composed ऐसी नहीं है कि Chris जी की life में problems नहीं थी बहुत सारी problems थी बहुत सारे ups and downs थे पर फिर भी वो हमेशा हर situation को calm and composed way में handle करते थे हमारी life में भी हमें अपने साय problems को बहुत ही cool and calm way में handle करना चाहिए क्योंकि हला मचा करके frustrated हो करके या पर पूरी दुनिया को सर पर खड़ा करके किसी problem का solution नहीं निकलेगा यहां तक कि आप सुकून और सांती से उस problem का solution ढूनेगे तो यह लाज़िम है कि आपको उस problem का solution आपके सामने दिख जाए उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और हमेशा यह जन्माशनी में आपके लिए नई खुसिया और नया जुएल आए थैंक्स पर वाचिंग अवी स्पार्क्स